स्वागत है आप सभी लोगों का, सभी को हमारी तरफ से गुड मॉर्निंग, सभी का वेलकम है, सभी का स्वागत है Unacademy के lets crack UPSC CSE channel पर। आप लोगों को विदित ही है, आप लोगों को पता है कि ये देश का सबसे बड़ा ऑनलाइन प्लेटफार्म है। अब यहाँ का अगर आप लोग सब्सक्रिप्शंस लेते हैं तो यहाँ पे कई सुविधाएं आपको मिलेंगी। इसमें जैसे आपको <clears throat> डेली लाइव क्लासेस की सुविधा मिलेगी, इसमें आपको डेली लाइव क्लासेस की सुविधा मिलेगी। इसके अलावा लाइव टेस्ट की भी सुविधा मिलेगी और जो कोर्सेज यहाँ पे हैं वो स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में हैं और आपको यहाँ पे अनलिमिटेड एक्सेस भी प्राप्त होगा। इसके अलावा अगर यहाँ का आप लोगों को सब्सक्रिप्शंस लेना है तो इसमें तमाम सारे कोर्सों के बारे में डिटेल दी हुई है, चाहे वो करंट का कोर्स हो, चाहे वो ऑप्शनल का हो, चाहे वो जीएस का हो, चाहे आंसर राइटिंग का हो या एनसीईआरटी वगैरह का कोर्स हो। अब इसमें अगर आप लोग आ, हमारे ये आपके जो 12 महीने का कोर्स है, 24 महीने का कोर्स है, इसकी फ़ी डिटेल्स यहाँ पे है। अब इसमें आप लोग अगर हमारे रेफरल कोड का प्रयोग करते हैं, SANJEEV रेफरल कोड है हमारा, अगर इसका आप लोग प्रयोग करते हैं तो आप लोगों को 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा और साथ साथ में हमारा पर्सनल आप लोगों को गाइडेंस भी मिलेगा कि आप लोग यूपीएससी की परीक्षा, चाहे वो प्रारंभिक परीक्षा हो चाहे वो मुख्य परीक्षा हो, उसको आगे कैसे बढ़ाएं, उसमें आपको सफलता कैसे मिले। आते हैं आज हम लोग अपने टॉपिक पे। आज हम लोगों का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है और मुख्यतया मुख्य परीक्षा एवं प्रारंभिक परीक्षा से दोनों से रिलेटेड है, लेकिन मुख्यतया ये मुख्य परीक्षा से रिलेटेड है। तो जो भी लोग आज जुड़ गए हों इस क्लास से, वो इसको थोड़ा सा लाइक भी करते जाएं और शेयर भी करते जाएं, जिससे अपने दोस्तों के साथ, जिससे उनको भी लाभ हो इसका। तो कल हम लोग पढ़ रहे थे मुगल काल के इतिहास को, उसमें कल हम लोग पढ़ रहे थे मोहम्मद शाह का जो कार्यकाल था उसका अध्ययन हम लोग कर रहे थे। जो मोहम्मद शाह का समयकाल था उसके इतिहास को हम लोग पढ़ रहे थे, लेकिन थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाने के कारण क्लास बीच में ही डिस्टर्ब हो गई थी। अब मोहम्मद शाह के समय में ही विदेशी आक्रमण हुए थे, तो उसी को हमें आज देखना है कि जो मोहम्मद शाह था उसके समय में जो विदेशी आक्रमण हुए वो आक्रांता कौन था, कहाँ से आक्रमण किया और उसका भारत पर क्या प्रभाव पड़ा। तो ये मुख्यतया मुख्य परीक्षा के दृष्टिकोण से भी और प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से भी काफ़ी उपयोगी रहेगा। इसी का अध्ययन हमें आज करना है। अब जो मोहम्मद शाह है, मोहम्मद शाह के समय में जो सबसे पहला विदेशी आक्रमण हो रहा है वो किसके द्वारा हो रहा है? वो Nadirshah के द्वारा हो रहा है।
किसके द्वारा आक्रमण हो रहा है? Nadirshah के द्वारा हो रहा है। अब ये Nadirshah कौन है, कैसे आक्रमण कर रहा है, भारत में किसके साथ इसका युद्ध हुआ और भारतीयों को इसने कैसे पराजित किया, कितना दिन इसने भारत पर राज किया, इसका कितना दिन भारत पे शासन रहा और इसका भारत की व्यवस्था पे, भारत के प्रशासन पे कैसा प्रभाव पड़ा, इसमें यही हम लोगों को पढ़ना है। लेकिन इन मूल चीज़ों को पढ़ने से पहले सबसे पहले हम लोग यह जान लें कि यह Nadirshah आखिर था कौन, कैसे आया था, इसका परिचय क्या है, सबसे पहले हम लोग इसको जान लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो पहला पॉइंट लिखा है कि यह जो Nadirshah था ये फारस का शासक था। कहाँ का शासक था? फारस का शासक था। इसके अलावा इसके बारे में आप लोग भी एक चीज़ सीख सकते हैं कि इसने अपने जीवन की शुरुआत गडरिया या चरवाहे से की थी, यानी ये गडरिया था और ये चरवाहे का काम करता था। मुख्यतया जो भेड़ होती थी, भेड़ को यह चराने का काम करता था। इसी परिप्रेक्ष्य में इसे गडरिया कहा गया है। तो आप लोग देख सकते हो कि कितने निम्न स्तर से इतने, इसने अपने जीवन की शुरुआत की थी और एक समय ऐसा आया कि लगभग लगभग मध्य एशिया के आसपास में कब्जा करने के बाद इसने भारत पे भी सत्तावन दिन तक कब्जा किए रखा था। इसने भारत यानी दिल्ली के ऊपर भी सत्तावन दिन तक कब्जा किए हुए रखा था। ध्यान दीजिएगा, कितने दिन तक? सत्तावन दिन तक कब्जा किया हुआ था इसी Nadirshah ने। तो यहाँ से सीख लेने की बात हम इस परिप्रेक्ष्य में कह रहे हैं कि किस तरीके से इसने अपने जीवन की शुरुआत निम्न स्तर से की और कितने उच्च स्तर पे यह पहुंच गया था। सीख केवल इस बात का ही हमें लेना है, बाकी आ, आगे हम लोग इसी में बढ़ते हैं और देखते हैं इसने क्या-क्या और किया था। तो ये है जो Nadirshah है, इसे ईरान का नेपोलियन कहा जाता है। कहाँ का नेपोलियन कहा जाता है? ईरान का नेपोलियन कहा जाता है। एक बात यहाँ पे आप लोग यह भी जान लीजिए कि यह है जो फारस है ये कहाँ पे था? ये वर्तमान में फारस जो है वो ईरान में स्थित है, यानी ये मुख्यतः ईरान का शासक था और इसे ईरान का क्या कहा गया था? ईरान का नेपोलियन कहा गया था। ईरान का नेपोलियन इसे कहा गया था, यह भी याद रखिएगा आप लोग। और भारत का नेपोलियन किसे कहा गया था? तो भारत के नेपोलियन के बारे में आप लोग जानते ही होंगे कि एक गुप्त वंशीय शासक है जिसका नाम है समुद्रगुप्त, उसे भारत का नेपोलियन कहा गया है। अब आगे बढ़ते हैं। अगर हम लोग इसके जन्म की बात को देखें तो इसका जन्म हुआ था वर्ष 1688 ईस्वी में खुरासान में हुआ था। इसका जन्म कब हुआ था? 1688 ईस्वी में इसका जन्म हुआ था। और कहाँ हुआ था? खुरासान में हुआ था।
लेकिन 1736 ईस्वी में यह ईरान का शासक बन गया था। 1736 ईस्वी में यह कहाँ का शासक बना था? यह ईरान का शासक बन गया था। अब जैसे Nadirshah के संबंध में अगर कोई भी क्वेश्चन आता है, चाहे वो मुख्य परीक्षा का हो, चाहे वो टिप्पणी के रूप में हो, चाहे वो कुछ भी हो, तो अगर भूमिका में यह क्वेश्चन की शुरुआत करनी है तो क्वेश्चन की शुरुआत यहाँ से आप बेझिझक रूप से कर सकते हो, क्योंकि क्वेश्चन की शुरुआत अगर किसी व्यक्ति से, अगर प्रश्न किसी व्यक्ति से संबंधित है विशेष करके, तो क्वेश्चन की शुरुआत थोड़ा सा हम परिचयात्मक करते हैं और यही आपकी भूमिका हो जाती है कि Nadirshah फारस का शासक था। प्रारंभ में इसका जो जीवन स्तर था वो काफ़ी निम्न था, गडरिया के रूप में ये या चरवाहे के रूप में काम करता था, लेकिन धीरे धीरे इसने अपनी व्यक्तिगत योग्यता के कारण अच्छा काम किया और इसे ईरान का नेपोलियन कहा जाने लगा। एक समय ऐसा आया कि 1736 ईस्वी में यह ईरान का शासक बन गया। इसी तरीके से कुछ परिचयात्मक भूमिका आपको बनानी है, इसीलिए हमने इस पॉइंट को यहाँ पे रखा हुआ है। तो यहाँ पे आप लोग देखोगे तो ये मुख्य परीक्षा के दृष्टिकोण से भी आपका उपयोगी हो जाएगा और प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से भी यह आपके लिए क्या हो जाएगा, काफ़ी उपयोगी हो जाएगा। अब इसी में हम लोग आगे बढ़ते हैं। सभी को गुड मॉर्निंग, सभी का अभिनंदन है हमारी तरफ से, सभी का स्वागत है हमारी तरफ से। आप लोग धैर्यपूर्वक बढ़िया से क्लास को समझिए, बढ़िया से पढ़िए। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब अगली बात आती है कि जब यह ईरान का शासक बन गया तो यह भारत के ऊपर आक्रमण क्यों कर रहा है, रीजन क्या है, इसका कारण क्या है, इस पेज में हमें यही देखना है कि भारत के ऊपर यह आक्रमण क्यों कर रहा है, इसका भारत के ऊपर आक्रमण करने का रीजन क्या है, कारण क्या है, इस पक्ष में हमें यही समझना है। इस पहलू या इस खंड में हमें यही समझना है कि Nadirshah का भारत के ऊपर आक्रमण करने का रीजन क्या है, कारण क्या है। तो अगर हम लोग देखें तो यह जो Nadirshah था, इस Nadirshah के भारत के ऊपर आक्रमण करने के निम्नलिखित कारण थे या निम्नलिखित उद्देश्य थे या निम्नलिखित एम थे, एम उद्देश्य, कुछ भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। पहला जो कारण था वो था आर्थिक। पहला कारण क्या था? पहला कारण था आर्थिक। जो हम समझा रहे हैं शुरू में उसी को समझते जाइएगा और बाद के जो पॉइंट लिखे हैं उसको भी हम लोग समझेंगे, लेकिन जहां हम लोग चल रहे हैं ध्यान दीजिएगा कि वहीं पे आप लोग चलिएगा, साथ साथ में समझिएगा।
और दूसरा जो कारण था वो है राजनैतिक। अब आइए देखते हैं आर्थिक कारण क्या है। इसकी व्याख्या में हमने अगला पॉइंट लिया हुआ है और इसकी व्याख्या में भी हमने अगला पॉइंट लिया है। तो सब लोगों को पता चल गया होगा कि यह जो Nadirshah था इसने कुछ आर्थिक उद्देश्यों के तहत भारत पे आक्रमण किया था और कुछ अपने राजनैतिक उद्देश्यों की पूर्ति करने के लिए इसने भारत पर आक्रमण किया हुआ था। यानी कि दो कारण इसके हैं भारत के ऊपर आक्रमण करने के, पहला आर्थिक और दूसरा राजनीतिक। अब आइए अगले पॉइंट में हम लोग इस आर्थिक उद्देश्य की थोड़ा सा आ, इसको विस्तार से देखते हैं। अपने आर्थिक उद्देश्य के तहत Nadirshah क्या करना चाहता है? Nadirshah भारत से धन की प्राप्ति करना चाहता है। जैसा कि मैंने पहली क्लास में भी बताया था कि जब पुर्तगाली भारत आए थे तो उनका या यूरोपीय कंपनियां भारत आई थीं तो उनका भी एक तरीके से भारत से अधिक धन की प्राप्ति करना था। और जो यूरोपीय कंपनियां थीं, मैंने आपको बताया था कि यूरोपीय कंपनियां भारत में आकर व्यापार के द्वारा धन कमाना चाहती थी, व्यापार के द्वारा लाभ करना चाहती थी, लेकिन इनमें Nadirshah में वह बात नहीं है। यह भारत में व्यापार नहीं करना चाहता, ये भारत में जो धन यहाँ पे रखा हुआ है इस धन के ऊपर यह आक्रमण करना चाहता है और इसको लूट के वो ईरान यानी अपने देश यानी फारस ले जाना चाहता है। तो सबसे बड़ी बात जो है Nadirshah के आक्रमण की वो यही है, धन की प्राप्ति करना, भारत के धन की प्राप्ति करना। इसका मतलब यहाँ पे ये हुआ, अर्थात उसकी इच्छा भारत के धन को लूटने की थी, यानी इस धन को ये कैसे प्राप्त कर रहा है, इस धन के ऊपर या इस धन, यह धन जिसके पास है उसके ऊपर यह आक्रमण करेगा, आक्रमण करके उसको पराजित कर देगा और पराजित करने के बाद में उस धन को ले लेगा यानी लूट लेगा। यह इसकी क्रिया पद्धति है, यह इसकी कार्य पद्धति है। यह भारत के धन को इसी तरीके से प्राप्त करना चाहता है। तो यानी पहला कारण क्या था? धन की लिप्सा या धन को प्राप्त करने की इच्छा, ये आर्थिक कारण है इसका, या धन को लूटने की इच्छा। इसके अलावा राजनीतिक उद्देश्य को इसके हम लोग देखते हैं या राजनीतिक कारण को हम लोग देखते हैं। तो राजनैतिक उद्देश्य के तहत वह मुगलों को दंड देना चाहता था। जो इस समय भारत में मुगल शासक हैं, अगर इस समय हम लोग भारत में देखेंगे तो इस समय भारत में जो मुगल बादशाह है, आप लोग बताइए कि किसका शासन है इस समय। सभी को हमारी तरफ से गुड मॉर्निंग, सभी का स्वागत है, सभी का वेलकम है।
बताइए आप लोग कि इस समय जब Nadirshah का आक्रमण हो रहा है तो इस समय भारत का शासक कौन था? जो बच्चे जुड़े हुए हैं, जो स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, जो भावी I S P C S जुड़े हुए हैं, वो इसका उत्तर बताएं जल्दी से कि कौन था Nadirshah के समय भारत का शासक, भारत का मुगल शासक। जब इसने भारत के ऊपर अटैक किया या आक्रमण किया तो इस समय भारत का शासक कौन था? जल्दी से बताइए। वर्षा द्विवेदी का उत्तर आ गया है, मोहम्मद शाह बिल्कुल एग्जैक्ट उत्तर है, यही सही है। और बताओ, और जो भी लोग हैं वो भी कुछ ना कुछ बोलते रहें, समझ बूझ के कुछ ना कुछ बोलते रहना जरूरी है। हमने प्रारंभ में भी बताया है कि अगर आपका कमेंट अच्छा होगा, सार्थक होगा, उपयोगी होगा, वो स्वीकार किया जाएगा। और उसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि अगर किसी चीज़ को आप लिखते हो कमेंट के रूप में या किसी कागज़ पे भी लिखते हो तो वो ज़्यादा देर तक आपके पास में रहता है। मैंने इसलिए कहा है कि आप लोग इसे कमेंट भी करते रहिए और जो भी स्टूडेंट जुड़े हुए हैं प्लीज़ इसे लाइक भी करते रहें और भी शेयर कर सकते हैं। कल्पना सिंह का भी उत्तर आ गया है, मुकुंद का भी उत्तर आ गया है, तो निश्चित रूप से सबका लगभग लगभग सही उत्तर आया है, सबका सही उत्तर आया है। तो आ, Nadirshah ने जब भारत के ऊपर आक्रमण किया था तो जान लीजिए इस समय जो मुगल बादशाह था वो मोहम्मद शाह था। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं भाई मुगलों को ये दंड क्यों देना चाह रहा है। ये जो Nadirshah है यह मुगलों को दंड क्यों देना चाह रहा है? क्यों देना चाह रहा है? इसलिए देना चाह रहा है क्योंकि इस समय भारत में जो मुगल शासक था मोहम्मद शाह, इसने फारस के साथ अपना संबंध विच्छेद कर लिया था। फारस के साथ यानी ईरान के साथ या Nadirshah के साथ इसने मुगल शासकों ने अपने संबंध को क्या किया था? समाप्त कर दिया था। यानी जो भी वैदेशिक संबंध थे Nadirshah के साथ में या फारस के साथ में, उसको मोहम्मद शाह के समय तक आते आते बिल्कुल बंद कर दिया था। इस परिप्रेक्ष्य में यह जो फारस का शासक या ईरान का शासक Nadirshah था, यह चिढ़ गया था। तो इस संबंध विच्छेद को यह सुधारना चाहता था। और सुधारना कैसे चाह रहा है? ये ऐसा नहीं है कि ये बातचीत के माध्यम से इसको सुधारना चाह रहा है, ये ऐसा नहीं है कि किसी समझौते के माध्यम से इसको सुधारना चाह रहा है। इसके सुधारने की जो क्रिया पद्धति है वो आक्रमण की है। किसकी है? आक्रमण की है इसकी। यानी ये अटैक करेगा, अटैक करके किसी को पराजित करेगा और पराजित करने के बाद में ही यह समझेगा कि क्योंकि आदमी जब पराजित होता है तभी वो कभी-कभी सुधरता है। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, कि जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था तो द्वितीय विश्व युद्ध में आप लोगों ने देखा होगा कि जापान का बोलबाला था। जापान का एक समय ऐसा आया था कि उसने लगभग लगभग एशिया के क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया था, लगभग लगभग कब्जा कर लिया था और भारत की तरफ भी वो बढ़ाया था, अरुणाचल प्रदेश की तरफ। इसी समय जो महात्मा गांधी थे, महात्मा गांधी भारत में भारत छोड़ो आंदोलन यानी क्विट इंडिया मूवमेंट प्रारंभ करना चाहते थे और क्विट इंडिया मूवमेंट के प्रारंभिक क्षण को उन्होंने संबोधित करते हुए कहा भी था कि अंग्रेजों भारत को जापानियों के लिए नहीं बल्कि भारत को भारतीयों के हाथों में सुरक्षित छोड़ जाओ। यहाँ से इन सारी चीज़ों को आप जोड़ सकते हो। लेकिन आप लोगों ने देखा होगा कि जब हिरोशिमा और नागासाकी पे दो परमाणु बम अमेरिका ने फेंका उसके ऊपर, तो वो तुरंत शांत हो गया। तो कई बार क्या होता है कि यह जो आक्रमणकारी क्रिया पद्धति होती है, इससे फिर आदमी शांत हो जाता है, बिल्कुल इधर उधर नहीं करता। तो इस परिप्रेक्ष्य में इसने वैसा ही रुख अपनाया था, आक्रमणकारी रुख ही अपनाया था। आगे बढ़ते हैं, अगले पेज पे हम लोग आते हैं। अब Nadirshah के आक्रमण को हम लोग देखते हैं। <clears throat> कुमार वर्मा, मोहम्मद शाह सही उत्तर बताया। आ, हिटलर का जर्मनी भी, हाँ हिटलर का जर्मनी भी, मतलब कह सकते हैं कि हिटलर का जो स्वरूप था वो भी एक तरीके से आक्रमणकारी ही था। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं और देखते हैं इसमें यह जो Nadirshah था, अब ये भारत के ऊपर आक्रमण करना चाह रहा है। Nadirshah का अभी तक हम लोगों ने परिचय देखा और Nadirshah के भारत के ऊपर आक्रमण करने के कारण को देखा। अब जब कारण को देख लिया तो Nadirshah अब भारत के ऊपर आक्रमण करने का ये प्लान बना रहा है। अब प्लान में इसने क्या किया, समय था जून 1738 ईस्वी का, समय था जून 1738 ईस्वी का, और जून 1738 ईस्वी में इसने गजनी की विजय कर ली थी। किसकी विजय कर ली? गजनी की विजय कर ली। गजनी की विजय करने के बाद में ही जून के अंतिम महीने में, यानी जून के अंतिम समय में इसने जो काबुल इस समय था उसका जो मुगल सूबेदार था जिसका नाम था नासिर खां, इस नासिर खां को पराजित कर दिया। यानी कि मोहम्मद शाह का जब समय काल था तो इस समय भाई, इस समय जो काबुल का क्षेत्र था, काबुल अफगानिस्तान में आता है, तो यह जो क्षेत्र था ये मुगलों की सूबेदारी में आता था। यहाँ पर मुगल प्रांतपति होते थे। तो इस समय जो मुगल प्रांतपति है उसका नाम है नासिर खां।
अब इसने क्या किया Nadirshah ने कि यह जो मुगलों का काबुल का एरिया है इसके ऊपर कब्जा कर लिया और यहाँ पे यह जो नासिर खां है, इस नासिर खां को क्या कर दिया, पराजित कर दिया। तो नासिर खां को जब पराजित कर दिया तो उसके बाद की पृष्ठभूमि कैसे आगे बढ़ रही है इसको हम लोग देखते हैं। इसके अलावा इसने क्या किया, इसने अटक के रास्ते से सिंधु नदी को पार किया। अब ये क्या कर रहा है, अब सिंधु नदी को यह पार कर रहा है। किस रास्ते से? अटक के रास्ते से। अटक कहाँ पे पड़ता है? पंजाब में पड़ता है। इसी अटक के रास्ते से इसने सिंधु नदी को पार किया। यानी यह ध्यान दीजिएगा कि यह जो Nadirshah भारत के ऊपर आक्रमण करने आ रहा है यह स्थल मार्ग से आ रहा है, यह समुद्री मार्ग से नहीं आ रहा है, यह भी ध्यान दीजिएगा। इसने सिंधु नदी को पार किया और उसके बाद यह लाहौर पहुंचा और लाहौर में इस समय जो मुगल गवर्नर था उसको पराजित कर दिया। यानी पहले ये कहाँ, पहले काबुल पहुंचा, काबुल पहुंचने के बाद में ये लाहौर पहुंचा सिंधु नदी को पार करके। और यहाँ पे जो मुगल गवर्नर था या प्रांतपति था या मुगल रक्षक था या मुगल सीमा रक्षक था उसको क्या किया, पराजित कर दिया। अब जब इसको पराजित किया तो फरवरी सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में जो पंजाब का निचला एरिया है, जो पंजाब का निचला एरिया है, इसके ऊपर भी इसने आक्रमण कर दिया था। फरवरी सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में इसने पंजाब, लोअर पंजाब वाला जो एरिया है उसके ऊपर इसने आक्रमण कर दिया और उस पर भी कब्जा कर लिया। अब इसी समय जो भारत का मुगल बादशाह है जिसका नाम है मोहम्मद शाह, इसी समय भारत का जो मुगल बादशाह है जिसका नाम है मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह को सूचना मिली कि ऊपर के इन क्षेत्रों पर यानी काबुल पर, लाहौर पर और पंजाब पर Nadirshah ने आक्रमण करके यहाँ के मुगल गवर्नर को पराजित करके इन क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया है। इसी समय इस मोहम्मद शाह को यह सूचना मिली, ध्यान रखिएगा, इसी समय मोहम्मद शाह को यह सूचना मिली कि जो मुगलों के क्षेत्र में काबुल था उस पर इस Nadirshah ने आक्रमण कर दिया और वहाँ के प्रांतपति को पराजित कर दिया, लाहौर के प्रांतपति को भी पराजित कर दिया और ये जो पंजाब का निचला क्षेत्र है यहाँ के भी शासक को पराजित करके इस क्षेत्र पर भी कब्जा कर लिया। और यहीं पर मोहम्मद शाह को यह भी सूचना मिली कि यह दिल्ली की तरफ आना चाह रहा है, ये दिल्ली के ऊपर अब आक्रमण करना चाह रहा है। यहीं पे मोहम्मद शाह को यह सूचना मिली।
अब जब मोहम्मद शाह को Nadirshah के आक्रमण का समाचार प्राप्त हुआ तो यह जो मोहम्मद शाह है इसने भी क्या किया, इस बादशाह ने भी क्या किया, एक विशाल सेना तैयार की और विशाल सेना तैयार करके यह पहुंच गया कहाँ, यह पहुंच गया करनाल। यानी करनाल का जो एरिया है इसी तरफ यह Nadirshah भी आ रहा है और यहाँ दिल्ली से सेना लेके यह भी करनाल, ये ऊपर से आ रहा है, ये यहाँ दिल्ली की तरफ से करनाल पहुंच रहा है। तो करनाल पहुंचे और इसी करनाल में Nadirshah और मोहम्मद शाह का सामना हो रहा है। अब यहाँ पे एक युद्ध होगा, इस युद्ध को हम लोग देखते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग जान ले इस मैप के माध्यम से कि Nadirshah कैसे आ रहा है भारत। यहाँ पे इस मैप के माध्यम से हम लोग यह जान लें कि कैसे Nadirshah आ रहा है भारत। तो यहाँ पे आप लोग देखोगे तो ये इंडिया का मैप ही आप लोगों के सामने है, लेकिन इस क्षेत्र में जब आओगे यहाँ पे तो ये आपको मध्य एशिया का क्षेत्र मिलेगा। ध्यान से समझिएगा इस चीज़ को, एक कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझा दे रहा हूँ। तो मध्य एशिया में ये जो ईरान है, इराक है, अफगानिस्तान है, ये सब तुर्की क्षेत्र हैं। यहाँ पे मुख्यतः कौन रह रहे हैं? यहाँ पे मुख्यतः तुर्क रह रहे हैं। इसके अलावा आप इसके ऊपर थोड़ा सा जाओगे तो यहाँ पे अरबी क्षेत्र मिलेंगे, जैसे सऊदी अरब, ये सब। तो ये अरबों का आक्रमण आपके ऊपर हुआ था, यानी भारत के ऊपर हुआ था। कब हुआ था? सात सौ बारह ईस्वी में अरबों का आक्रमण हुआ था। कब? 712 ईस्वी में। और इन्हीं को अरब कहा गया था। और यह आक्रांता कौन था? यह आक्रांता था मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम कहाँ का था? अरब का था। ध्यान से समझिएगा, ये कॉन्सेप्ट आपकी समझ में आ जाएगा। इसके अलावा इस क्षेत्र के जो ईरान इराक के लोग हैं ये मुख्यतः तुर्क हैं और इसी ईरान से चल रहा है, इसी ईरान को फारस के नाम से जाना गया और इसी ईरान से Nadirshah चल रहा है। Nadirshah पहुंच रहा है सबसे पहले इस एरिया में। यहाँ पे आपको अफगानिस्तान का क्षेत्र मिलेगा, काबुल का। अब काबुल में एक तरीके से इस समय मुगलों का शासन था, यानी मुगल प्रांत में यह आता था। और हमने बताया कि यहाँ का जो मुगल प्रांतपति था उसका नाम था इस समय नासिर खां। तो इस नासिर खां को क्या किया, इसने पराजित कर दिया। अब नासिर खां को पराजित करके यह आगे बढ़ा और आगे बढ़ने के बाद में यहाँ पे ये सिंधु नदी को पार कर रहा है और सिंधु नदी के आसपास में आपको यहीं पे लाहौर मिलेगा और लाहौर पर भी इसने कब्जा कर लिया। कब्जा करने के बाद में यह पहुंच रहा है पंजाब के इस निचले क्षेत्र में पहुंच रहा है और यहाँ पे जो मुगल सेनापति है उसको पराजित कर दे रहा है। अब यहीं पे आप लोग देखोगे तो यह पाओगे कि यह जो दिल्ली का क्षेत्र है, दिल्ली में इस समय मुगल बादशाह का शासन है। और मुगल बादशाह कौन है? मुगल बादशाह है मोहम्मद शाह।
मुगल बादशाह कौन है? मुगल बादशाह है मोहम्मद शाह। इसी समय मोहम्मद शाह को सूचना मिली। तो यह जो मुगल बादशाह मोहम्मद शाह है, यह पहुंच रहा है कहाँ? करनाल की तरफ। यहीं पे समझिए कि ये करनाल है और यह भी यहाँ से करनाल की तरफ अग्रसरित हो रहा है। तो इसको आप समझिएगा कि यह करनाल का क्षेत्र है और इसी करनाल में इन दोनों का आमना सामना हो रहा है वर्ष सत्रह ईस्वी में। कब हो रहा है आमना सामना? सत्रह ईस्वी में इनका आमना सामना हो रहा है। अब आमना सामना के परिप्रेक्ष्य में इसी करनाल में इन दोनों से एक युद्ध हुआ जिसको हम लोग करनाल युद्ध के नाम से जानते हैं। तो आइए हम लोग इस करनाल युद्ध को पढ़ते हैं। करनाल युद्ध को हम लोग पढ़ते हैं। यहाँ पे करनाल युद्ध आपके बारे में, करनाल युद्ध आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिल रहा है, करनाल युद्ध। तो आ, सब लोग यहाँ पे ध्यान दें कि यह जो करनाल युद्ध है ये 24 फरवरी सत्रह को हुआ था। कई बार तिथि मिलाने के लिए यूपीएससी में दे देता है। जैसे पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ, जैसे प्लासी का प्रथम युद्ध कब, जैसे प्लासी का युद्ध कब हुआ, बक्सर का युद्ध कब हुआ। तो थोड़ा सा यहाँ पे तिथि भी जानते रहिए। जैसे करनाल का युद्ध है, आ, पानीपत के तीनों युद्ध हैं, तराइन के तीनों युद्ध हैं, इन सब की तिथि जो बड़े बड़े बैटल है, जो बड़े बड़े युद्ध हैं, इनकी तिथि भी जानते रहिए। ये नहीं कि इनका एयर ही जानते रहिए, इनकी वर्ष ही जानते रहिए, इनकी तिथि भी जानते रहिए। क्योंकि तिथि से संबंधित ये जो बड़े बड़े हैं, यहाँ से क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। तो यह युद्ध कब हुआ था? यह युद्ध 24 फरवरी सत्रह ईस्वी को हो रहा है, यानी लगभग लगभग 18वीं शताब्दी के मध्य में यह युद्ध हो रहा है। तो आपसे यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि 18वीं शताब्दी के मध्य में फारस के जिस शासक ने भारत के ऊपर आक्रमण किया था उसका क्या प्रभाव पड़ा था। तो यहाँ पे आप कह सकते हो कि 18वीं सदी पर क्या प्रभाव पड़ा था, ऐसे ही क्वेश्चन बन सकता है। 18वीं शताब्दी पर क्या प्रभाव पड़ा था इस विदेशी आक्रमण का या इस Nadirshah के आक्रमण का, यह क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है। तो इसका समय है 24 फरवरी सत्रह का। अब इस युद्ध में अगर आप लोग देखोगे तो इस युद्ध में एक तरफ आपको फारस का शासक यानी Nadirshah दिखाई पड़ रहा है, फारस का शासक है, और इस युद्ध में दूसरी तरफ कौन है? तो इस युद्ध में दूसरी तरफ मोहम्मद शाह है। ये मोहम्मद शाह कौन है? मोहम्मद शाह मुगल बादशाह है। आपसे कहा कि ये मोहम्मद शाह कौन है और यह ये Nadirshah कौन है? तो Nadirshah कहाँ का शासक है? ध्यान रखिएगा, फारस का शासक है। और यह मोहम्मद शाह कौन है? यह मोहम्मद शाह इस समय मुगल बादशाह है। अब इस समय इन्हीं दोनों की सेनाओं में युद्ध हो रहा है। अब एक तरफ आपको इस फारस की सेना या Nadirshah की सेना नजर आ रही होगी और दूसरी तरफ मोहम्मद शाह की सेना नजर आ रही होगी। लेकिन मोहम्मद शाह की सेना में अगर आप लोग देखोगे तो इसके सहायक के रूप में कुल तीन लोग इसके साथ में हैं।
तीन लोग मोहम्मद शाह के सहायक के रूप में हैं। एक है सयादत खान, दूसरा है निजामुल मुल्क और तीसरा है खाने दौरान। तो ये तीनों लोग कौन हैं, इसको भी हम लोग जान लेते हैं कि ये तीनों लोग आखिर कौन हैं। तो ये जो सयादत खां है, सयादत खां के बारे में बताइए कि ये सयादत खां या सयादत खान कौन है, जल्दी से बताइए आप लोग कमेंट करके। और ये निजामुल मुल्क कौन है, क्योंकि इसके बारे में तो हम बहुत ज़्यादा पढ़ चुके हैं निजामुल मुल्क के बारे में। एक नया नाम खाने दौरान का आ रहा है, इसके बारे में तो हम ही आपको बता देंगे, लेकिन अगर आप लोग बताना चाहो तो बताओ कि ये तीनों लोग कौन हैं मोहम्मद शाह के। कोई भी बताए, जो भी स्टूडेंट बताना चाहे। ये निजामुल मुल्क कौन है और ये सयादत खां कौन है और ये खाने दौरान कौन है, कौन हैं ये तीनों लोग। यहाँ पे हम आपसे इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि यहाँ पे ये चीज़ आपको तैयार भी हो जाएगी अगर इस तरीके से आप लोगों ने गहराई से इस चीज़ को पढ़ा। तो बताइए आप लोग कि सयादत खां कौन है। अवध का प्रशासक है, मुकुंद कुमार का उत्तर आया है। अवध का प्रशासक आपने सही बताया अवध, लेकिन प्रशासक नहीं कहते बेटा, इसे प्रशासक इसलिए नहीं कहेंगे क्योंकि अवध में यह स्वतंत्र राज का संस्थापक है। तो अवध का प्रांतपति आप कह सकते हो, अवध का इसे आप नवाब कह सकते हो। क्या कह सकते हो? नवाब कह सकते हो, प्रांतपति कह सकते हो, शासक कहते हो, प्रशासक नहीं, क्योंकि प्रशासक तो आप लोग होगे, प्रशासक तो इसके कर्मचारी होंगे, इसके अधिकारी होंगे, उनको क्या कहा जाता है? प्रशासक कहा जाता है। तो शासक और प्रशासक में यही अंतर है कि शासक आप लोगों के ऊपर शासन करेगा और आप लोग प्रशासक की भूमिका में रहोगे, यानी सिविल सेवा में कर्मचारियों की भूमिका में रहोगे। तो जितेंद्र मौर्य का उत्तर आया है सेनापति। सेनापति कौन है बेटा? आपने सही बताया है मुझे लगता है, लेकिन इन तीनों में से कौन है सेनापति, फिर से बताना जरा आप। आप समझ रहे हो, मुझे ऐसा लग रहा है। कौन है सेनापति, बताइए आप फिर से, इसका सेनापति कौन है बताइए आप। तो चलिए इसको हम लोग आगे इसी में देखते हैं, इन तीनों के बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो इस समय यह जो था ये अवध का शासक था, अवध का शासक था कौन? ये सयादत खान। अब यह जो मोहम्मद शाह है, इस मोहम्मद शाह के समय में ही इसकी कमजोरी के कारण, इसकी लाचारी के कारण, इसकी मजबूरी के कारण जो मुगल साम्राज्य है वो कई टुकड़ों में बट जा रहा है। मुगल साम्राज्य से इस समय अवध का क्षेत्र निकल गया और अवध का क्षेत्र निकल गया तो यहाँ पे अवध नामक स्वतंत्र राज की स्थापना इसी सयादत खान ने की थी, ध्यान रखिएगा।
इसके अलावा मोहम्मद शाह के हाथ से हैदराबाद भी निकल गया था और हैदराबाद में स्वतंत्र राज की स्थापना इसी निजामुल मुल्क ने की थी। इसी का दूसरा नाम था चिन किलिस खां या निजामुल मुल्क। याद रखिएगा हमेशा के लिए इस चीज़ को, कई बार पूछता है एग्जाम में। तो दो ये हो गए। इसके अलावा भी बंगाल भी स्वतंत्र हो गया था और बंगाल में स्वतंत्र राज की स्थापना किसने की थी? मुर्शिद कुली खान ने की थी। इसके अलावा जो आप लोग देखोगे कि जो इधर रुहेलखंड का एरिया है यह भी स्वतंत्र हो गया था। और ये खाने दौरान कौन है? तो ये खाने दौरान इस मोहम्मद शाह का क्या है? उत्तर आया जितेंद्र का, जितेंद्र सेनापति, जितेंद्र मौर्य सेनापति लिखा था। तो यही जो खाने दौरान है ये क्या है? ये सी इन सी है। ये किसका सी इन सी है? तो इसका सी इन सी है, मोहम्मद शाह का सी इन सी है। सी इन सी का मतलब कमांडर इन चीफ हुआ, यानी मुख्य सेनापति है, जो कि जितेंद्र मौर्य ने बताया भी था, लेकिन सीधे सीधे नहीं बताया था कि कौन मुख्य सेनापति है मोहम्मद शाह का। तो मोहम्मद शाह का इस समय मुख्य सेनापति कौन है? यही है कमांडर इन चीफ। लेकिन एक बात मैं आपको यहाँ पे याद करने के लिए यह भी बता दूं, यहाँ पे हम मुख्यतया सेनापति शब्द का प्रयोग नहीं करेंगे। यहाँ पे हम लोग मुगल शब्दावली में मीर बख्शी शब्द का प्रयोग करते हैं सेनापति के लिए। किसके लिए? सेनापति के लिए। यानी यह जो खाने दौरान था ये मोहम्मद शाह का मीर बख्शी था। क्या था? मीर बख्शी था। मीर बख्शी का मतलब होता है हिंदी में मुख्य सेनापति या सेनापति से, और अंग्रेजी में कमांडर इन चीफ से है। तो यह मोहम्मद शाह का मुख्य सेनापति है। तो जब मोहम्मद शाह को यह पता चला कि Nadirshah उसके ऊपर आक्रमण करना चाहता है और दिल्ली पर कब्जा करना चाहता है, तो ये तीनों इसके सिपाह सलार हैं। इन तीनों के पास इस मोहम्मद शाह ने क्या भेजा? एक पत्र भेजा और उसमें पत्र में इन तीनों लोगों से, इन दोनों लोगों से मुख्यतः, चूंकि ये तो सेनापति था ही, इन दोनों लोगों से अपने अपना साथ देने की बात कही। और ऐसे में अवध का शासक और ये हैदराबाद का शासक, ये सब तैयार हो गए मोहम्मद शाह का सपोर्ट करने के लिए। अब इस करनाल के युद्ध में आगे देखते हैं क्या हुआ। इस करनाल के युद्ध में आगे देखते हैं क्या हुआ। तो यह युद्ध करीब करीब तीन घंटे ही चला था, यानी एक दिन में ही इस युद्ध का वारा न्यारा हो गया था। यह हम कह सकते हैं केवल तीन घंटे में ही इस करनाल युद्ध का क्या हो गया था, वारा न्यारा हो गया था।
और इसमें जो मुगल बादशाह मोहम्मद शाह था यह पराजित हो गया था। ये पूर्ण रूप से मुगल बादशाह मोहम्मद शाह क्या हो गया, पराजित हो गया। और एक अगली बात देखिए आप लोग, एक अगली बात आप लोग देखते रहिएगा कि इसी समय यह जो मोहम्मद शाह था, इसका जो मुख्य सेनापति था जिसका नाम था खाने दौरान, वह इस युद्ध में मारा भी गया था। यानी Nadirshah ने इस खाने दौरान को कैद किया जो इसका मुख्य सेनापति था, और बाद में इसकी हत्या भी कर दी Nadirshah ने। यानी बहुत बड़ी क्षति इस मुगल बादशाह मोहम्मद शाह को यहाँ पे मिली थी। इसका सेनापति ही इस युद्ध में मारा गया था, बहुत बड़ी क्षति इसको मिली, काफी सपोर्ट कर रहा था ये खाने दौरान। इसके अलावा जो सयादत खान थे और जो हैदराबाद का शासक था वो तो केवल अपने उद्देश्य के लिए इस युद्ध में शामिल हुए थे, लेकिन यह जो खाने दौरान था यह किसके लिए शामिल हुआ था इस युद्ध में? यह तो स्वयं बादशाह के लिए ही शामिल हुआ था। इसके अलावा और क्या हुआ? इसके अलावा यह जो सयादत खान था, जो अवध का शासक था या अवध का प्रांतपति था, इसको Nadirshah ने क्या किया? इसको Nadirshah ने बंदी बना लिया। इस सयादत खान को Nadirshah ने बंदी बना लिया। और इस समय यह जो मुगल बादशाह है, यह मुगल बादशाह भी इसका कैदी बन गया था। किसका? Nadirshah का। यानी मुगल बादशाह को भी कैद कर लिया और इसके दूसरे सहायक या दोस्त सयादत खान को भी क्या कर लिया, बंदी बना लिया था Nadirshah ने। लेकिन इस समय जो ज़्यादा महत्वाकांक्षी आदमी था जिसका नाम था निजामुल मुल्क, ये Nadirshah की कैद से बाहर था। यह Nadirshah की कैद से बाहर हो गया था। और बाद में क्या किया इसने, मुगल बादशाह के बीच में और Nadirshah के बीच में समझौते की मध्यस्थता की। क्या की? मध्यस्थता की इसी निजामुल मुल्क ने। इसी के प्रयासों द्वारा यह जो मुगल बादशाह मोहम्मद शाह था, इसको Nadirshah ने क्या किया था, छोड़ दिया था। किसको छोड़ दिया था? इस Nadirshah ने इस मुगल बादशाह मोहम्मद शाह को छोड़ दिया था जब एक समझौता हुआ। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, मैं एक बात फिर से आपको बता रहा हूँ कि निजामुल मुल्क जब बाहर था तो निजामुल मुल्क ने क्या किया कि Nadirshah के साथ और मोहम्मद शाह के साथ में एक समझौता कराया। यानी यह समझौता किसके द्वारा हुआ था, किसके प्रयासों के द्वारा हुआ था? निजामुल मुल्क के द्वारा हुआ था, जो हैदराबाद के स्वतंत्र राज का संस्थापक है। इसी का नाम है चिनकिलिज खां, यह भी याद रखिएगा। इसमें समझौते में क्या हुआ कि यह जो Nadirshah था, इसने मुगल बादशाह मोहम्मद शाह को अपने कैद से मुक्त कर दिया। अब यह जो निजामुल मुल्क था, इन दोनों के बीच में समझौता क्यों कराना चाह रहा है, रीजन क्या है, इसका कारण क्या है? तो इसका जो रीजन है वो है पॉलिटिकल।
वो है क्या? पॉलिटिकल इसका रीजन है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा इसको, राजनैतिक कारण है। अपने राजनैतिक महत्वाकांक्षा को पूरा करने के लिए यह जो निजामुल मुल्क है यह मध्यस्थ बन रहा है, क्योंकि इसने देखा कि इस निजामुल मुल्क के साथ में दो लोग और थे, एक तो खाने एक तो खाने दौरान था जो कि मारा गया, और दूसरा सयादत खान था जो कि इस समय कैदी के रूप में है। तो अगर ये मुगल बादशाह को छुड़ा लेता है तो मुगल दरबार में इस निजामुल मुल्क को एक अच्छा पद मिल जाएगा, क्योंकि इसके जो दोनों मुख्य सिपा सलार हैं खाने दौरान और सयादत खान, ये बंदी के रूप में हैं। तो इसने प्रयास करके ही इस मोहम्मद शाह को छुड़ाया था, क्योंकि मोहम्मद शाह बाहर आएगा तो इसको शाबाशी भी देगा, इसका सम्मान भी करेगा और इस निजामुल मुल्क को अपने दरबार में कोई बड़ा पद भी देगा, और ऐसा ही हुआ। आगे देखते हैं, यहाँ पे ये जो खाने दौरान था ये बादशाह का मुख्य सेनापति था, और इसकी मृत्यु के बाद यह पद किसको मिला? ये देखिए, यह पद किसको मिला? यह पद निजामुल मुल्क को मिला। यानी अब यह जो निजामुल मुल्क था यह बादशाह के मुख्य सेनापति के रूप में आ गया, कमांडर इन चीफ के रूप में आ गया, या मीर बख्शी के रूप में यह निजामुल मुल्क आपके सामने आ गया। यानी समझौता कराने का यह फायदा हुआ कि इसको मीर बख्शी का पद मिल गया। किसका पद मिल गया? मीर बख्शी का पद इसको मिल गया। जो लोग जुड़े हैं हमसे निश्चित रूप से उनको समझ में आ रहा होगा, और अगर कोई भी दिक्कत होती है, कोई भी सस्पेंस होता है, कोई भी डाउट होता है तो वो पूछते रहें। लेकिन हाँ, जो भी प्रश्न पूछें वो सार्थक हो, वो उपयोगी हो, पहले उसे सोचें फिर उसके बाद में पूछें। और इसको लाइक भी करते रहें और कोशिश करें कि इसे शेयर भी करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाभ हो, और निश्चित रूप से हमारा भी कहीं ना कहीं इसमें प्रोत्साहन होगा, तो यह भी आपके लिए ज़रूरी है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगली बात को देखते हैं। तो मीर बख्शी का पद किसको मिल गया? तो यह जो मीर बख्शी का पद है ये जो जेल में इस समय बंद है Nadirshah की, इसको सयादत खान भी प्राप्त करना चाहता है। अब देखिए अगली कंट्रोवर्सी कैसे स्टार्ट हो रही है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे एक टर्निंग पॉइंट आ रहा है, यहाँ पे इसको ध्यान दीजिएगा गहराई से। अब यह जो सयादत खां इस समय Nadirshah के पास बंदी के रूप में है, यह भी किसका पद प्राप्त करना चाह रहा है? यह भी मोहम्मद शाह के दरबार में मीर बख्शी बनना चाह रहा है। लेकिन अब तो जेल में बंद है, तो जेल में बंद होके ऐसा नहीं है कि इसका जो जीवन है वो समाप्त हो गया।
इसका जीवन ऐसा कुछ नहीं है कि क्या है कि समाप्त हो गया, समाप्त इसका जीवन नहीं हुआ है। तो इसने क्या किया, चूंकि ये चालाक और महत्वाकांक्षी आदमी है, तो इसने कहा कि जेल में ही इस समय यह जो Nadirshah था इससे <laughs> मुलाकात की। अब देखो ये क्या चाल चलने वाला है। और मुलाकात करने के बाद में कहा कि अभी तो आपने करनाल का युद्ध जीता है और करनाल में ही बहुत सारा धन आपको मिला होगा, तो लेकिन यह धन तो बहुत कम है, अगर आप दिल्ली के ऊपर आक्रमण करते हो। इसने यह बात यहाँ पे कही सयादत खान ने किससे, Nadirshah से। तो आपको एक तरीके से जो 20 लाख ही रुपया मिला था यहाँ पे।